मेरे प्यारे बच्चों नवस्कार तो शुरू करते हैं इस क्लास को और इस क्लास में एक्जामपल्स सॉल्व करवाएंगे एक्सेसाइट 10.3 के कुशन कंप्लीट करवा चुके हैं जिन बच्चों ने एक्सेसाइट 10.3 के कुशन कंप्लीट नहीं किये हैं लेंक के डिस्कर्शन मिल जाएगा कंप्लीट का लेना और इस क्लास में बन बाइवन एक्जामपल का उडवाएंग करता तो सभी इस वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेयर करते हैं अपने फ्रैंड सर्केल में तो आपको दिख रहा होगा एक्जामपल फास्ट लिखा है find dz upon dt वाइप पार्सियल डिफ्रेंसियेशन एंड वेरिफाय यूर आंसर वाइड डारेट सबस्टिट्यूशन वेर जेड के इकोल इतना है एक्स के इकोल इतना है बाइ पार्मला तो पता ही होगा ना डी जेड अपान डीटी निकालना आए तो फार्मला तो पता ही होगा बेसिक में छे फार्मले लिखाएं उनमें से एक लगेगा अगर नहीं याद है बता देते हैं वाई पांच नंबर पे फार्मला लिखाया था जिन बच्चों को नहीं या में डेल एक्स इंट्टू में डी एकस अपॉण DT प्लस डेल जेड के अपॉण में डेल वाइंट्टू में डी वाइव के अपॉण डी क्या यह function का यहां पर हमने जेड फंक्सन ल потр वहां पर बॉय है Perché Bash poo क Grade कघ वोieso की फार्मला लगेगा डीजेड अपांड डीटी की वैलू निकलाएगी अब यहां पर क्या बताया है बेरीफाई मतलब पुरूब करना क्या पुरूब करना है यूर आंसर जो इसका आंसर निकलेगा डीजेड अपांड डीटी का जो आंसर निकलेगा वही बोला है यूर आंस सबसली टूसन डारेक्ट सबसलीटिएंसें अब आपको बताते हैं सबस्की्टिएंसें का मतलब होता है अब को सबसली टूसन नि को इसमें निकालो है मिसा समझगे करना है जो इस फारोले से निकलेगी जो इस फार्मूले si nessip करना है और hopes सबस्थी टूसंसे समझगे थीक है एक सबुर्व रभाते हैं इतना किलियर हो गया क्या करना है इसमें solve आपको लिख लेना है यह जेड तो given that हम लिखते हैं यहां पर जेड के equal x into में y square plus का x square into y फिर यहां पर बोला गया है x के equal 80 square और y के equal 280 ठीक है अब आपको फार्मला लगा लेना है we know that we know that सभी शुडेंट लिखते हो d z के अपॉन में dt equal में del z के अपॉन del x into में dx के upon dt plus del z के upon del y into में dy के upon dt अब वैलू रखेंगे इसकी निकाल के रखो इसकी निकाल के रखो इसकी और इसकी तो देखो कैसे del z upon del x है तो z function है उसका partially differentiate करना with respect to x ठीक है z यह है एक से करोगे न तो x और यहां पर y square यह तो constant है एक्स का बन हो जाएगा तो क्या मिलेगा y square मिलेगा अब यहां पर आजाओ x कर रहे हो न वाई तो constant है तो x square का क्या होगा 2x होगा ठीक है लिख दिया अब यहां पर आते हैं dx upon dt तो यहां पर x की वैलो तो t के term में है और t के ही with respect to आप differentiate कर रहे हो यहां पर पार्सली नहीं है यहां पर पार्सली यह यहां पर डिफ्रेंसियट है जो इंटर में आप पड़ चुके हो तो टी स्कॉर का 2T होगा ना तो कैसे लिखोगे 280 लिख दो फिर यहां पर आज आप पार्सली करना है बिद रिस्पेक्ट वाई के जेड फंक्शन आपको लेना है वाई के करोगे तो एक तो कॉंस्ट रहेगा ना वाई स्कॉर का 2Y होगा तो कैसे लिखोगे ऐसे लिख दो ठीक ह तो के टर्म में है तो टी के ही बिद रिस्पेक्ट वाप दिफ्रेंशीयट करोगे तो सब्सक्राइब क्या करना है यह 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 निकालना है समझ गहें तो कि अब बात करेंगे वाई की 280 यहां पर रखेंगे तो क्या वजाएगा फोर A square T square Y, Y के equal 280 है इसका square करके यहाँ पर रखना है, तो 4 A square T square हो जाएगा फिलस का 2 X की value क्या है? 80 square हमने रखी 80 square, ठीक है Y की value क्या है? 280 है ओके यहाँ पर क्या है? 280 ऐसे ही लिख लो फिर फिलस यहाँ पर आ जाओ X की value देख लो 80 square है और Y की value तो क्या है 280 ठीक है प्लस एक्स की फिर रखो स्कॉर करके लिखो तो एसकवाइर और टी का है इसका क्रोगी पावर कितनी मिल जाए गी झाल ठीक है अब तूए अब क्या करोगे कामन लेना और क्या दो कैसे तो यहां पर अगर देखा जाए कितना मिलेगा पर लिखेंगे 4 A SQUARER और T SQUARER यहां पर दोगो टू टू जा 4 होगा A SQUARER होगा ठीक एह ना दो बार और T SQUARER और T कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा 2 और 1 3 ठीक है ब्रेकेट में इतना मिला और बाहर यह 280 लिखते रो और प्लस यहां पर देख लो यहां पर अगर इंटू करेंगे 4 मिलेगा फिर कितना मिलेगा यह दो बार है अब बाहर क्या है अब इसी को साइट करके लिखेंगे इसको हम रफ कर देते हैं इतना आप लोग नोट करो इतना नोट करो जितना लिखवा दिया गया है ठीक है एकवल में अब बात करेंगे यहां इस ब्रेकेट में कामन बता 4A स्कॉाइर और T स्कॉाइर मिला कामन तो 4A स्कॉाइर और T स्कॉाइर मिला कामन देख लो 4A स्कॉाइर इसमें भी है इसमें भी है टी की पावर यहां पे टू है यहां पे पावर तरी पावर में जब भी कामन लेते हैं लेस पावर लेना पड़ती है तो T स्कॉाइर हमने इसी लिए लिए लिखा तो यहां पर बन मिले गए स्टी मिलेग गाश्व है अब यहां पे आते हैं जो यहां हमने लिक्क है अब यहां पर आते हैं mem прay टी तो ऐसे ही आकको लेकले लैए पीरेकड़ में और four में less three है ना तो पावर में जब ओनेक कमन लेते हैं तो लेक्ष पावर लिया जाता है जहें वह निमेर्क ली वेली की बात करें चाहिने वाइयल की भात करें समझ गया तो इतना क्लिए होगय आटी क्यू कमन मिला तो टिक गया तो four मिला यहां पर फाइस टर्म में हमने लिख दिया और यहां पर देख लो जब a square और tq चला गया तो केवल और केवल क्या मिला टी मिला और बाहर two a ठीक है अभी हमने क्या गिया अलग-alग term में common देखा दो term है अलग-alग term में common देखा अब total देख लो दोनों तर्म में कामन देख लो तो जब देखेंगे तो यहां पर देखो ए स्कॉाइर टी स्कॉाइर लेंगे एक्यू आउनगी। पहले इंटी करेंगे इसके बाद कामन आमन लेंगे पहले इंटू कर लो इसमें तो देखो फॉर कि अगर एक करना चाहते ह्यों कर लो वाई तो ए यहां पर देखा जाए। बाहर इस trusts यहा कामन मिल जाएगा तो ऐसे रखो एट ना करो कि इसमें एट नहीं मिलेगा बाद में आए क्यों मोदिन तो इसको ऐसे रखेंगे एक हो जाएगा और टीक्यों हो जाएगा ठीक है और यहां पर देख लो AQ और TQ ठीक है 4 प्लस का T अब बाहर क्या रहेगा 2 अब कामन ये बाद वाला 2 मिल जाएगा 2 मिल जाएगा कामन और क्या मिलेगा AQ और TQ मिलेगा देखो यहाँ पर कामन दिख रहा है ठीक है तो मेरे प्यारे बच्चों अगर हम बात करें 4 का इस में टू कर दो क्योंकि यही बचा न ठीक है अब यहाँ पर आजाओ 2 चला गया इतना चला गया 4 प्लस का T 4 प्लस का T तो 2 AQ और TQ अब देखो 4 4 8 हो गया ठीक है और यह क्या मिला 5 T यह आंसर शीट आदे DZ अपान डिटी के आगे अब इसी answer sheet को जो answer निकला है कहता direct सबस्थी टूशन से verify करना है प्रूब करना है direct का मतलब यह होता है सबस्थी टूशन का मतलब जानते होगी variable को change करना है तो X और Y की वैलू इसमें रखो फिर आपको T के with respect differentiate करना है क्योंगे जेड की वैलू टे टर्मीन निकल ने रहे तो ठीक हैसे चुशिन डाल दो इसे क्या डाल दो फिराम इक्वैशन फास्ट इसी के आगे लीखना है इस लignon फास्ट तो हम आपको बताते हैं यहां पर थोड़ा सा ऐसे कर लेता हैं क्योंगे स्पेस मैरे पास नहीं है हम लिखेंगे डीजे अपान डीटी की तो आई गी है फ्राम एक्विजन फर्स्ट का हम करेंगे यूज दूबारा एक्स-जेड के क्या है एकस्टू य स्कॉर और प्लस श्कॉर इंटू उए अब जेड के क्न हम लिखें गहें लिक्त बैइलव डाल दो इसमें 80 स्कायर है कि एक्सी इसकौायर और जरा कि तूएटी वाइभी मुझा है तूएटी ठीक ऑफिर इसे में रखो एक्सीवलू एटी स्कौायर है और बाय की बडूवटाएटी नहीं है आपको दिख रहा होगा एक सी वैलू 80 स्कॉर है य की वैलू 280 है तो जेड की यहां से वैलू कितनी मिलेगी तो पहले तो ऐसे ही लिखेंगे 80 स्कॉर यहां पर क्या जाएगा 4 फोल स्कॉर है ओपिन करेंगे तो यह मिलेगा ठीक है यहां पर आते हैं एस्कॉर और टी की पावर 4 ऑर 280 ओके थोड़ा और स्वाब करते हैं यहां पर फिर बाद में डिफ्रेंच्येट करेंगे बिद रिस्पेक्ट्ट तो ठीक है तो यहां पर मिलेगा 4 फिर एक्ई देखो और टी की पावर 4 समझ गया है यहां पर देख लो कितना मिला टू ए और एस्कॉर एक्यू और टी की पावर फाइव ठीक है अब इसी का डिफ्रेंसियेट करना बिज रिस्पेक्ट टीक है चलो इतना नोट करो अब इसको हम रफ करते हैं अंसरीट मैस करना यह जो है अंसरीट ठीक है यही निका हो और तो क्या करना यहां पे आपको लिख ले ना है डिफ्रेंसियेटेंग ल Chapel द 3-05 मतलब टीके साम पेश हमने अभकलन किया है तो इसका मतलब क्या होता है यह जो लिखा है इसका मतलब यह कि दोनों साइड आपको डी अपांडी टी रखना है दोनों साइड रखना है डी अपांडी तो ठीक है 4 aq और टी की पाऊव प्रॉर प्लस 2 axe siout what तो यहां पर रहतीएगा डीजेट के अपांड में DT equal में 4AQ ऐसे रखो इसका बोलो यहां पर T है ना T के बिदे रिस्पेक्ट्टू कर रहे हो तो 4 आगे 1 पावर लेस कर लो यहां पर आ जाओ अब इसका बताओ जल्दी बताओ फटा बड़ पाइव आगे और एक पावर लेस कर लो कामन आमन देख लो जैसे यहां पर 2AQ TQ बाहर है तो आप भी कर लो 2AQ और TQ या बाद में करना या पहले कर लो कोई दिखना यहां से टू चला गया एक यू टी क्यू कामन चला गया अब यहां पर आते हैं एक यू और टी है यहां से बन पावर यहां पर लिख देना कामन यहां से पावर तीन को लेना ठीक है तू चला गया 5 मिला और एक पावर लिख दो तो यह आंतरशीट वेरिफाय हो गई है देखो जो पार्सियल यह वाली ठीक है डारेट सवस्टिटूसन से निकाली है यह वाली दोनों से मैं देख लो ब्रेकेड में एड़ प्लस फाइप टी है ठीक है यह एक्जम्पल कंप्लीट हुआ अब बात करेंगे एक्जम्पल सेकेंड की तो आप लोग तब तक नोट करो कि तब तक आप लोग क्या करो ओ दो करो करेंगे ना फिर आपको बताते हैं नेक्ट एक्जम्पल मतब और एक्जम्पल में मतबसा आएगा साहत рублей पर इंगे कि फामला कौन से लगएगा तो हम आइडिया देगा है चाहिए फार्मिला कौन और रखेंगा जिस बच्वे तो उसी से आपको काम करना है, जो आईडिया बताते हैं न उसी से काम परना है, और सारे के सारे इंग्पल सौल बोर जाएंगे, कुस इम्पम भगर काफ गेल है क्लाएंक बर आख की और कैसे सौल करना है, देख कर लो ना वाह पर एंग्पल बात करेंगे हम सेकेंड, Bush अब क्या बताया ए फंक्शन इतना एज पिर बोला है रिव राइट है रिटीन है वाई इंदा टर्म इंदा टर्म आफ न्यू वैरेविल न्यू वैरेविल्स यू के एक्वाली की पावर एक्स कॉस वाई एंडे मी के एक्वालएगी पावर अपान डेल वाई के एक्वल माइनस का वी और डेल याफ अपान में डेल यू पिलस का यू डेल एफ अपान में डेल भी प्रूब करना यह आया है कानपुर बता देते हैं कानपुर 2014 यह पूछा गया था 2014 में कानपुर इनिवर्स्टी में हमने आपको बताया था कुस्चन हो चाहें एक्जामपल लो अगर महां पे इनिवर्स्टी बताई गई है तो जरूर आपको तयार करना है क्योंकि यही रिपीट होते हैं आपकी इनिवर्स्टी कोई सी हो को उस्वर्स्टी में आच चुका हूं उसी की प्रक्किश करो वही रिपीट होते हैं वहिसे तो हमको आप एटूजेट पढ़ाने में मज़ा आता है यह जो कॉंसेट अब ही कि लिए रोता यह जब हैटूजेट पढ़ोगे कॉंसेट अब हैं सब्लूजेट पढ़ोगे मो में आगे लिखा है new variable यू और बी यह condition है यह क्या है condition है तो condition इसमें आपको यू और भी मिली है तो condition से पता लग गया कि फार्मला कौन सा लगेगा ठीक है तो पहले तो गिविन डाइड लेगे लो जो function है याफ है फंक्षन क्या है याफ है कौन से variable में है एक्स एंड वाइं में और condition बोला है कि कंडिशन बोला है कि के एकवल एक्स कोस वाइं और भी के इकवल क्या बोला है कि एकीपावर एक्स आइन वाइं यह आपको बता है पिछली क्लास में 11 12 13 और 14 को समस्व गिया थे हैं आपने बताएता है इनका सेम सॉल्व है जैसे question 11, 12, 13, 14 solve हुए है ऐसे यह होगा क्योंकि यहां पर अगर बात करें u की value xy में है और b की value xy variable में है तो आपको x पकड़ लेना है क्योंकि x दोनों में इसमें भी है यू की value में भी है और b की value में भी है तो ठीक है तो x के लिए formula बनाना है मतलब first term इससे बनेगा और second term इससे बनेगा यू का मतलब daily u का multiply है हमने आपको बताया था कि यह पुरूप करना है इससे कोई परावन से मतलब नहीं है तो रूप दैट से नहीं पताचलता है कि formula लगीगा पूरूप दैट से नहीं पता चलता है हमने आपको बताया था से प करो follow adopt यह अपने याप पुरूब हो जाएगा और यह आपको दोनों में और य की बात करें बाइं भी दोनों में ए टो हमें पता है कि ये लिए फार्मला बनाना और ये लिवांक को बताते हैं लेल अ 수 is कर दिवाइड लेना है ये ट्रीक बनेगा wat कैसे बनेगा हम आपको बताते हैं विस्टेर poker को क्या करना मेरे पास है है इसके बाद से लेना है हम ने ले लिया ठीक है फिर आपको क्या करना है पॉज टर्म इसे लिखना है मतलब मैं मोलटीपलाइब ए यहांपे यहां प्रस। टर्म से बनेगा पहले फंक्सन लिख लो फंक्षन के फार्मुला बनता है फार्मुला भी बता देते हैं कि कौन सा लगेगा फार्मुला भी बता देते हैं यह कौन सा लगेगा तो पांच नंबर पे लिखाया था फार्मुला यह वाला फार्मुला पांच नंबर पे लिखाया था मतलब एक्स के एक्वल फाइवन टीवन कामा टी कि वही यहां पर यूज कर रहा है इसको रफ कर देते हैं अब आपको पता चल गया कि फार्मला कौन सा लगेगा अब देखो डेल अपान डेल यूँ इसको तो ऐसे रखो कि यहां पर आते हैं डेलिउ अबनेल एक सी वालू मतलब यू फंक्शन है यू की वैलू एक्स एंड य तो एक से बिद्रिस्पेक्ट्ट्व कर रहे हो तो वाई क्या रहेगा रहेगा यह चाहिंद की पावर एकस गाइकि पावर एकस ही होता है कॉस फिर पिलस यहां पर आते हैं डेल जेड के पान में देल भी ऐसे रखो यहां पर आते हैं से बी फंक्सन है मतलब दी की वेलू देख लो एक सरभाई में है बिद रिस्पेट टू एक से करोगे यह कॉंस्टेंट रहेगा एक पावर एक से यह कॉंस्टेंट रहेगा ना नोट करते रो नोट करते रो और आंधर सीड़ में पता है कि डेल एफ अपान में डेल एकस फर्स्ट वालेट पार्ट में यही आपको निकलना है तो यह तो मैश हो गया यह भी मैश हो गया यहां पर यह रखो अगर यह फंक्शन यह पर तो यह रखो समझ गया जैसे जो यहां पर होता ना फंक्शन वही लिखा जाता जैसे यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह अगर है तो यह लिखो जैड़ है तो जैड़ लिखो उससे कोई दिक्कत नहीं है तो य भी मैस हो अब बात करेंगे हम यूवी की तो यहां पर यूव कैसे आएगा बापस वैलू डाल दो यह जो है मैं यूव के है तो हम लिख एंगे डेल एकस ऐकल में यूव मैं इल यूव कि डालेंगे एक D power x cos y किसके एक्कोल है यू के इक्कोल है ठीक है पिलस डेल ऐएफ अपांड बी यह वैलू किसके एक्कोल है यह वैलू B के है डाल दो अब आगे लिख लो क्यूंकि फास्ट वाले पार्ट में यू आगे है भी आगे बताया है तो यू को आगे लिख लो और यहां पे-ब बी तो डेल एफ अपान में डेल एक्स यह लो ठीक है फास्ट पार्ट हो गया यहां पर डाल देना अब सेकिंड पार्ट की बात करेंगे आपको पता है यह अब यह बचाना बाई के लिए फिल लिको बीनो देट पार्मला बाई के लिए और यूज कर लो पहले फंक्सन जो भी फ चूज करोगे बाई ठीक है पास्ट टर्म इससे लिखना है उस तर्म यू से तो कैसे पहले फंक्सन डिल यू का डिवाइड और डेल यू का मॉल्टिप्ल अपान में जो यहां पर वही लिखा जाता प्लस सेकंड टर्म इससे लिखू पहले फंक्सन फिडेल वी का टो से सिटार्ट होते न वह मैनस होडते हैं जो सी वेश्ट दोते हैं तो मैनस तो सबस्दीप लगालो मैंनस आगे लगाके site लिख दो ओके अब आतें यहांपे देल आपन लगए अब डेल भी यह हैalley ли डिफ्रेंशिए और ना या साइन का कॉस होगा न तो यह साइन का मैंना और एक का क्व πावज है तो यह भी मैश हो जाएगा ठीक है न स्विर्थ हमीजन्रा ज़सा तो यहां से थोड़ा सा लिखते हैं जल्दी नोट गरो इतना पहली तो आंसर शीट आई गहीए है तो शेकेंड आंसर शीट मैस करना है कि समझ में आ रहा होगा तो कमेंट जरूर किया करो सभी स्टुडेंट लाइक क्या करो वीडियो सभी स्टुडेंट ट्रू द्लेफ एलबाइ के इक्वल तो वैलो किसके कपने चलो यहां से देख लो हम तो रफ तो कर कर चुके हैं एकी पावर एक साइन वाई बीके एक्वल है यह लो आगे लिख लो कोई दिक्कत नहीं है फिर इसकी बाद में रखोगे जैसे बाद में रखोगे जैसे लिख देते हैं माइनस भी ठीक है बैलू डाल दी पिर इसके बाद में डेल एफ अपान में डेल भी इसकी बैलू डाल दो यू अब ठीक है आगे कर लो माइनस का बी डेल एफ अपान डेल यू प्लस का यू डेल एफ अपान में डेल एफ अपान डेल भी तो डेल एफ अपान में डेल वाई गरिखो और सीर मैस हो गई ओके मैस हो गई मैस बी है फिर यू है ओके-ओके-ओके नोट करो इतना अब जामपल थाड्ड सौल करने एक जामपल थाड्ड सौल कर आते हैं आप लोग क्या करो नोट कर लो इसको ये तो होई गये न अब घर्ट किया बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई आ रही है को भी इठाद है क्योंकर आपने नोड लिया होगा है यह लोगा ठीक है आब बात करेंगे हम एक जांपर को में थार्ड गई है बताया गया एफ एक्स की पावर प्लिसर चोटाающan है यह तो और वहने है देखो जब भी आपसे कुस्चन में या फिर इंप आप एक्जांपल मैं डीवा पांडी एक्सी वैलू पूची जाये हैं तो इंप्लीसिट का लगाना है फार्मूला एक इंप्लीसिट फंक्टन का मतलब होता है यू के इक्वल ट्यक्स गहां हो भाई डी वाई अपान डी एक्स यह ऊपर आएगा और यह नीचे जाएगा कैसे जो बाद में है उसे उपर रखेंगे जो पहले है उसे नीचे रखेंगे तो फार्मूला बनता है डेल एफ अपान में डेल एक्स अपान में डेल एफ अपान में डेल वाई ओके यह फार्मूला बनत है implicit जब function हो तो यह इंप्लिसिट function है लिख लो गिविन डैट क्योंकि यहां पर लिखा भी है इस सभी स्टुडेंट लिखो गिविन डैट तो एक्स पाव वाई और य की पावर एक्स एक्कोल एकी पावर वी तो क्या करेंगे यहां पर आपको function ऐफ दिख रहा है दिख रहा है तो फंक्सन अगर यह दिख रहा है तो यहां पर यह चला लो दोनों साइड ऐसे कर गया चाहिए यू के एक्कोल एक लिख दो कोई दिख कर नहीं जो function होता ना वहीं यहां पर लिया जाता है तो मेरे पास फंक्सन नहीं है तो लेट करेंगे आपको कैसे लेट करना एक्कोल जीरो करना है पहले क्या क्या करना है इक्कोल जीरो करना उसके बाल लेट करना है इक्कोल जीरो ठीक है अब लेट कर लो य autosimplicit function का formula होता है क्या होता है कि डी के अपान मेंडी सब्सक्राइब कर दो तो आपको बता है रहे गां तो देख लो यहां पर वाई कॉंस्टेंट रहेगा तो यहां पर फार्मला लगेगा एक सी पावर एन का लगेगा वाई कॉंस्टेंट है अगर एक्स कर रहे हो तो वाई कॉंस्टेंट है अगर एक्स कर रहे हो तो वाई कॉंस्टेंट है वाई आगे कर लो बन पावर लेस कर A की पावर X लौग A बेसी लगा वाई तो Y की पावर X ऐसे लिखो लौग A A की आए मेरे पास Y है तो लौग A हो गया बेसी और इसका तो जीरो हो जाएगा क्योंकि ये कॉंस्टेंट है इसका समझती है देख लो एक बार जो A है वो यहाँ पर आता है layer constant constant होता ना lock के बाद लिखना है आपको फिर इसके बाद में में लेक्ड बात करें रज्रेक्ट टो बहुंके बिद्रेसपेक्टे आगर देखा जाए तो यह फार्मॉला लगेगा मिल्स टर्म है यह वैसे बृष मैस है यह जैसे मैस है तो यह जो एक सेना constant constant की power variable constant इपाव वैरेविल तो लगा फार्मला तो एक्स पावर वाई log A A क्या है जो यहां पर होता है बेस वही ए है तो एक्स बेस ही ठीक है यहां पर आते हैं प्लस अब बताओ बाई है तो बाई यहां पर बेस में है पावर क्या है constant तो वैरेवल की power constant ओिए फार्मला लगेगा तो बाई यह एक्स और वैरेविल थे ना दिखゃ लो बाई मेश हुआ सब हैं बाइरिवल बाई बाई न पावर का फार्रांस खोथा पावड कावन का फार्म्स यह लखी जाएगे ओके दुबारा दुबारा तो होगा नहीं डिफ्रेंसियेट क्योंकि वाइरेबिल से मैं इसलिए अब यह जो टर्म है माइनस का एक ही पावर यह हो जाएगा जीरू आपको समझना है कौन से टर्म है कौन सा फार्मला लगेगा तो हमने आपको बताई दिया है कौन से टर्म है कौन से फार्मल लगेगा थीका थोड़ा एक लाइन बढ़ा के लिख लो डिए य के अपान में डि एक्स इक्वल Y एक्सफाव Y-1 प्लस का Y की पावर X in में लोग-ई-बेसी अपान में स्प्रिंट हो जाएगी ठीक है जो हम बताते हैं यही है और माइनस जो आगे लगाते रहो जैसे यह माइनस है आपको यह तो चीद देख नहीं है वाई कि माइनस चलना वो तो आपको करना ही करना है आगे समझ गये हम तो मैश करवा ही देते हैं जेसे बाई एक सी पावर बाई मैनस एक टर जीए सेगिंड ठीक है नीचे वाला टरम देख लो एक सिपाव वाई लाग एक स्वे थी यह ठीक है यह ठीक है अब रब करेंगे एक्जमपल फॉर करवाते हैं एक्जमपल क्या करते हैं एक फूर करवाते हैं तो आप लोग क्या करो एक्जामपर फूर लिख लो अगर आपके पास बुक नहीं है तो हम लिख देंगे अगर बुक आपके पास है ड्र बिनुर कमार रैडर के तो आप लोग खुद कर सकते हो लगा सकते हो उसको हमें क्या है हम तो कि बताएंगे आपको ऐसे से लगाना है देखो एक्जामपर अगर हम फूर की बात करें यहां पर बोला है फाइंड फाइंड ड यू के अपान वे ड Woo को एक्वा मैं दीएस यह यह फिर अफ यू इक्वल क्या है यह अ ख्वाहए राध्य। 2y के एंड घ्यक्सक्यू प्लस वाइक्यू ओपिलस सका 3xy एक्वल एग्षू प्लस का 3xc1 और यूच के एक्वर एक्स लॉग एक्स वाइए डियू अपाण डियक्स निकालना है सिंपिल है बता कौन से फार्मुला लगेगा इसमें फार्मुला कौन से लगेगा कि डी यू के अपन डी एक्स पूछा गया तो वैरिवल देख लो एक्स बाई नजर आ रहा है तो एक्स बाई में स्टार्टिंग में तीन मतलब दो फार्मुले लिखा दिये था तीसरा वाला एक्स बाई जेड वैरिवल में तो सेकिंड फार्मुला यहां पर लगेगा फार्मुला सेकिंड लगेगा यह भी आपको पता फार्मुला कौन सा लगेगा तो दी यू के अपान में डी एक्स डेल यू के अपान में डेल एक्स प्लस डेल यू के अपान में डेल वाई इंटू में डी वाई के अपान में डी एक्स ठीक है यह फार्मला लगेगा जब यू किसमे हो एक्स वाई वैरिबल में पंसन जो हो एक्स वाई वैरिबल में चलो यहां पर कर देते हैं कोई दिकत्प में फंक्टन ही होता है कि यह तो हमें क्यादा हमें डल्यू अपार्ण देलेक्स चाहिए और अबbei लूआ यहां से इसकी बेख्यों मिल जाते और हम नीजा आपको बता है तरग कि दिवापन देновर इंप्लिसिट का यह फार्मुला आपको यूज करना है पार्षिल मतला पार्षिल में इंप्लिसिट फांग्सन अगर है तो फार्मुला वह वह वाला यूज करना है पहले लिखते हैं फिर बताते हैं तो यू के इक्वल एक्स लॉग एक्स वाई फिर क्या एंड एक्स क्यू प्लस का वाई क्यू प्लस का थ्री एक्स वाई इक्वल में बन तो यहां पर यह हमने लिया है क्या लिया है तो यह की आंदर ही निकालो किसे निगले कि इससे निगल नहीं है यहां से आपको इफ दीन गला aل कैसे वजिरो करके एक हो जीरो करके निकल जाती है तो एक्स और लेट कर लो एक एक्स स्काओब्ह यtså मांच मानओ अब लगा फार्मुला फार्मुला तो आपको पता हुआ है बिनों और विड़ Talent पार देविफसा तो पहले हैं निकाल लो बाद में फार्मुला लगाते हैं पहले कि अगर और भूण ब legitimately तो यहां पर क्या करेंगे नाव लिखेंगे डेल यू के अपान में डेल एक्स यू की वैलू देख लो एक्स लॉग एक्स भाई निकालता है तो यहां पर प्रोडेक्ट लग जाएगा पार्स्ट को ऐसे रखेंगे सेगेंड का को पार्सलेडिफ्रेंशीएट फिर इसका अगेन करूब है न बाई क्योंस्ट रएगा एक्स गषण भाइन तो बाई निकलेगा संगे एकस कर लो पिलwrस्थ को ऐसे वाइब बन प्लस लॉग एकस वइ आएगा एकन में वन प्लस का लॉग एकस वइ आएगा यह और्द सशी निकलाईए देर्यू के अपान में डेल एक्स ठीक है अब निकालेंगे डेल यूपान डेल भाये तो इतना नूट कुरो फिर देल एंड अंड में डेल यू कि बाइलव निकालो तो ठीक है यू की वैलू रख दो यू की आ है मेरे पास एक लूग एकसवाई तो यहां पर एकस तो और यहां पर आगे कर लो एकस कॉंस्टैंट रहेगा उसको आगे लिखेलो लॉग एकसभाई क्योंकर वैया ना जिसमें या उसी का करना की shocked रहें रहे गार तो अपां मेमने दो फिर इसका अगेन करो पहले लौन का कर लिया है ये लेख्स चला गया उपर एक्स मेला नीचे इतना मिला ओके इतना क्लिЕर Druh आपयं मिला है अब इसके बाहद में हमें क्या निकाला है है अद आप इसकी इसकी वैलो इसकी निकाला डी आपान डी एक्स की ठीक है अथी लिख लो डिवाई की क्वाइगे यही कालेते हैं बाद में हम फार्मिला यूज कर लेंगा निकालते हैं बाद फार्मिला यूज कर लेंगे यहां पर मैनस लगा लो डैल F अपन डैल एकस यह राइआ «f» तो यह जीरो तो जाएगा x Q कितना मिलेगा ixQ और second term 0 हो गया एक से कर रहे हो बिद्रिस्पेक्टू एक से कर दो बन होगा 3y मिलजाएगा कितना मिल जाएगा 3y ठीक है एक का बन हुआ और वाई बाई बिरिबिल जो है constant 3y लेगो मायनस constant का 0 अपान में देख लो बाई के बिद्रिस्पेक्ट करोगे तो एक्स constant रहेगा यह 0 हो जाएगा और इसका तो किया नहीं क्या कर वे भाई जब एक्स कर रहे हो ठीरिया बन पावर लेस कर लो अब ठीक है क्यों ऐसे लिए था उसका किया नहीं करो ठीक है वह हो गया अब बाई के बिद्रिस्पेक्ट करोगे यह 0 इसका करना है तो 0 3 आगे बन पावर लेस कर लो तो यहां पे आ जाओ 3x ऐसे रहेगा बाइ गापोलो बन गोगा न तो प्लस का 3x y का बन और इसका कौंस्टेंट का जी रो तो ऊपर कितना मिला 3x square plus 3y Pन में 3y square plus 3x 3 common लेके cancel कर लो ऊपर भी 3 दिख रहा है और नीचे भी दिख रहाय यह तो यहां पर सोड़ा साम लिखेंगे आप लग नोट करो एक्जंपल 4 जो है सिंपल है ज्यादा टफ थोड़ी है करेंग एक्ञंपल पोर रें यह सिंपल है ज्यादा टफ नहीं है अब लिखो भी नो एक भी नोठ हम लात याद ही होगा ला मैं लिखते हैं हमसे पुछा गया हैले फीटी एकिस इस खुथाॹं में ठेल इस प्लस का डेल युऑ एकषैक फिर प्लस डेली आपन डेलवाई की यह एकषापान फॉए थिए क्ट और टिए अट्धुद यह को ओ अ मैसे मायनस है यह प्लस तक कर लो तो इसाइट उसाइट करई लेग दो डीवाजंड एक्स किया गई भुक से मैस करवादी फिर मैंस करवाद स्कूर्थ करते हैं अब यह करते हैं अब तर नोट कर लो मैस कर लो कि अब तर सीट मैस करवाएं गे पहले सकती है रख करते हैं फिर मैस करवाते हैं है है तो देख लो फास्ट टार माय बंद पिलस लॉग एकश्य ठीक है मैंनस एक सपानगा फिर बिरेक इन में एक स्काइर पिलस बाइप अब बात करेंगे हम एकजंपल पाइब इसको सॉलब करते हैं एकजंपल फाइब को रेहिं पहले लिखेंगे एकजंपल तो फाइब क्या करेंगे पहले हम लिखेंगे उसके बाद बताते कैसे सॉल्व होगा आप लोग क्या करो नोट कर लो इफ वाई क्यू है फिर माइनस का थी एक्स स्कॉाइर प्लस का एक्स क्यू एक्कॉल में जीरो है फिर क्या है फूरूब बैट क्या लिख फूरूप टेट क्या पूरूप करना इस ढूंडी फिर के एक्स पॉयर प्लस का आ टू एच्वाइख फॉर इस इस हो जाएगा प्रूफ तो हमें डी टू बाई अपन यह तो इसके लिए फार्मॉला पता है यह लिखवाए था हमने चाह तो यहां पर हम लिख दे ओग बाद डी टू ऑई के अपन में दी ई हैंस क्यों मैंनस क्यों क्यों फिर मैंनस का टू फीकिaju यास प्लस का अपी स्वारु टी की आपन में क्यों कalnya लगा लो डारेक्ट फार्मूला है पहले गिविन दैड लिग लो सब इस्टूडेंट लिग लो इसको गिविन दैट गिविन दैट अब फार्मूला कौं सा लगेगा दीनुद लिग लो सबीजड का इसी स्पॉड साथ है साथ सार्मीद कई शिंविन लिगो आपको लिए स्क Gegente. में अब यहां पर भेर जो पी है मेरे पास क्या है बताँ पी क्या है function function तो लेना ही लेना है अगर इसको हम लेट कर लेए यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर लिखते हैं लेट यह लिखो तो यह लिखो तो यहाँ पर यू लिखना आ कर दो अब यहां पर डेल एफ पान में डेल एक्स आ रहे हैं अब क्यूंभ बीक्यू डेल एफ पान में डेल एक्स इस्क्वायल अर्टियस कैसे याद किया है आर्टियस R T Firius अईसे याद करना है P Q R T S कभी नहीं बोलोगे P Q R T S P Q से यह हो जाता है यह AES अलग से ध्यान रखना है अब निकालो भई P की वैलू निकाल लेता है P क्या है मेरे पास DL F upon DL X तो निकालो भई E F है न विद रिस्पेक्ट टो AX से कर लो प्रेंटियर्ट यह तो 0 यहां से बोलो 6x आया कि यहां पर कितुना होगा 3x और आगे बन पर कर लो ओन्लों तो क्यों इस जब बहुद निकालेंगे hai देल फ़कांड गलों तो यह आज आएगा तिरी वाइए स्क्वायर आ जाएगा और इसमें भाइड नहीं है कॉंस्टेंट है जीरो यह भी जीरो रही नहीं है इन दोनों में तो जीरो लिख दो ठीक है क्यूं हो गया अब इसके बाद आर आर निकालते हैं डेल टू एफ अपान में डेल एक्स इसक्वायर वह इसको ऐस पॉइंट डेल एक्स तो आप निकाले चुके हो यह फिर आपको इसी का अगेन करना बिद रिस्पेक्ट टू एक्स गया तो ठीक है तो यहां पर हम लिखते हैं माइनस का सिक्स ए क्योंकि एक्स का बन हो गया यहां पर पावर आगे कर लो बन पावर लेस कर लो टू ठीरी गच्च करो ये बाई का किया इसका इसकी वैलो निकल आएगी तो 6YU हो जाएगा ठीग है फिर यास निकाल लो यह निकाल लू येस तो देल टू एक्स घल भाई डेल एक्स छलो गईホ यदि यह है ना यह कि करो गे यह करोंगे तो इसमें नहीं एक नहीं अब यह बाइए इसमें रखना इसे एक्वेशन डाल दो इसे क्या डालों केशन फास्ट फास्ट तो पुट है डीज value of P Q R T and yes in equation first रख दो in equation first में रख दो तो रखते हैं भाई D2 Y के अपान में DX square रखते हैं भाई लो देख लो जैसे minus तो पहले लगा ही लो Q square तो Q square का मतलब है क्या होगा 6 Y की power 4 square कर दो na 6 होगा 9 होगा 3 का square 9 और Y square 4 ठीक है R की value देख लो ये R की value ही है तो minus का 6 A plus का 6 AX ये R की value होगे फिर इसके बाद में देखो minus का 2 है हमने लिखा minus का 2 फिर P की value रख लो P की value दुबारा रखो ये वाली P की value क्योंकि P पहले क्यों बाद में फिर ये R की value minus का 6 AX minus का 6 AX प्लस का कितना है 3 X square ठीक है P हो गया फिर Q Q की value 3 Y square है ठीक है 3 Y square Q हो गया फिर YS प्लस का प्लस का P square P square की value देख लो P square इसका square करोगे इसका क्या करोगे स्कॉर माइनस का 6 AX तो वहां पर आ नहीं पाएगा तो यहां पर लिखते हैं प्लस का 3 X square whole power कितनी है ठीक है T T की value देख लो क्यूंकि पहले हमने P की रखी square हो गया P यह है माइनस का 6 AX प्लस का 3 X square T T की value यह 6 Y रख दो और अपान में जो चल लाए उसको लिखो Q क्यू बताया है क्या बताया है तो इसको यहां से लिखेंगे इसको कहां से लिखेंगे यहां से लिखेंगे D2 Y के अपान में DX square Q Q देख लो करो बाई Q 9 Y की power 9 square 27 आएगा न 3 की power 3 यह दो को Q Q यह है power 3 इसको देना इसको देना है तो थिरी कितना होगा 27 और इसकी whole power क्यों करोगे power power के अटू होता है भाई की power 6 हो जाएगी 3 तूजा 6 अब क्या करना है इसी को site करना है अ है मतलब यह आंतर ही निकाल देना है तो देखो कैसे कुछ कामा नामन मिला तो ले लो तो हमें 6 बाहर निकालो फिर बताते हैं इसको हम रफ करते हैं फिर बताते हैं solve कैसे करोगे जैसे अगर हम आप सही है कहें यह तो 0 ही हो जाएगा यहां पर देखो 6 वाई है ठीक है 6 कामन भी मिल जाएगा पहले हम क्या करेंगे परस्ट टर्म में देखेंगे याह इंटो 6, सё बाइक sol 9 की và waf leo माइनस का X minus A कर लो चाहे कि यह माEP~~~ सकका Md7 कैसे उश्ट फिंगे यह तो 0 हो गया खार से यह तो 0 हो गया माइनस पर देखो यहां से क्या निकालो बाहर कि त्वेन दिखेव के पार अपनी लेके आएगा नाइन हो जाएगा और 6 यह बाहर वाला ठीक है और बाई ऐसे लिख दो ठीक है यहां पर इस पैस नहीं है इसको रफ करते हैं लिखना है तो नाइन तो समझ में आगे ना थी बहार निगला स्कॉर बनके नाइन हो गया वाई बाद वाला आगी लिख दिया तो अगे लिख दिया तो अब ब्रेकट में क्या मिला थीडि टू जा तरी टू जा खुआ है और ब्रस का एक स्कॉर होल पावर के दिनी है होल पावर कितनी है तो ठीक है अब अपार में क्या चल लाए है 27 वाई की पावर 6 हमें कितना लांग नीचे वाई की पावर 5 अब 27 कैसे मिलेगा बताओ 6 को कैसे लिख लो 2 x 3 27 यहां से मिल जाएगा कामन मिल जाएगा 27 और वाई ले लो क्योंकि एक बाई कम करनी है नीचे 5 चाहिए ना ठीक है तो इसको कैसे लिखा 6 को 3 2 जा तो हमने 2 यहां पर छोड़ दिया तू छोड़ दिया और बाई एक चली गए 3 एक समयनस है इतना क्लिय हुआ है यहां से ऐसे करो नाइन तो बाहर आ गया और तीन और लेके आया दो बचा पिलस का दो बचा ठीक है और यहां पर अगर देखा जाए मैनस का टू एक स्प्लस का एक स्कॉर होल पावर टू होल पावर टू ठीक है इतना लिखो आंदर शीट तो मैस करवाई देंगे इसको हटाते हैं अब इसका कोई नहीं है इतना क्लिर हुआ अब आपाण में देखते हैं यह कट गया यह काटू एक पावर मैनस कर दो बाइक sous कहां से रखो गे अगर गलो देखें क्य Dongky here यहां पर टोटल एक से वाई टोटल क्या एक से तो यहां पर भी एक सपलता टॉ दो फिन के माइनस ऐसे रखो यहां पर क्या है और तू बाहर निकालो दोनों में तो बाहर आ गया यह वाला वाई लगान और इसको उससाइड लेके जाएंगे तो 3 a x सकार यह प्लस का हो जाएगा इसको साइड लेकर जाएंगे माइनस का हो जाएगा ओके हमने बाइक्यू की वैदू रख ले और एक्स माइनस ए और प्लस का प्लस का अपान में नीचे तो मैस हो गया नीचे मैस हो गया और टूबी मिल गया अब ब्रेकिट से मिल जाए ए स्कॉर और एक्स स्कॉर मिल जाए ए स्कॉर और एक्स स्कॉर तो मिल जाएगा जैसे एक्स बार निकालोगे यहां से एक्स स्कॉर बार निकलो एक्स स्कॉर कामन मिल जाएगा दीरे-दीरे काम करेंगे क्या करेंगे दीरे-दीरे काम सम करेंगे सम मिल जाएगा यह मैंस तो मिली गया स्कॉइर हमने कम लेकर निकाल लीए एक स्कॉइर निकाला तो 30 congress और एक समयनस ए ऐसे रखना यहा पे आजा जब एक सबाहर निकाला तो पावर लेकर आएगा तो एक चलो इतना नोट करो और य payments quiet 높ल इकोई चल दाएं दी टू भाइी के अपॉन में में दी एक स्कॉयर के उसकॉयर को चल ना है चलो यहां पे मैंनस का लिए एकसा स्कॉयर माने चैनल को फ़हले हम ठीरि एक सब कर लो चाहें इसी से इसमें करो, चाहें इसे इसमें करो कोई दिकर नहीं है तो 3ax, ax कैसा कर रहा है माइनस का ax square फिर माइनस एक करोगे माइनस का 4 as square मतलब 3 Ax तो 3 आपको लिखना है यहाँ यहाँ 3x, क्यूंके A की टू गया माइनस का 3 a square मैनस मैनस प्लस का AX आ गया ओके अब यहां पर आ जाओं यहां पर A स्कॉाइर प्लस B स्कॉाइर कर लो A स्कॉाइर प्लस का B स्कॉाइर माइनस 2AB तो डूजा 4AX ठीक है अब देखो कुछ ना कुछ तो होगा वाई की पावर 5 ठीक है देखो हमें लाना है एसकॉाइर मतलब यह तो मिल चुका बहार यह भी मिल चुका एसकॉाइर ब्रेकट से मिल जाए तो एकस का यह माइनस का यह प्लस कड़ गया थी एकस और एकस पॉर एकस होगे इससे कड़ गया परेक्ट से माइनस करब दो तो मिल गया तो मैनस का माइनस का 2x स्कॉाइर और a इसकॉइर ब्रेकट से क्या मिला माइनस करो और तो एसकॉइर मिला ना अपान में डाइ की पावर फाइब ठाशिक्त नेक्स्ट लाइन में हम लिखेंगे रंच नमत करते रहो प्र सुन्थ करते रहो क्यों के लिखुए धित्व्य के अपान में दे एक्स स्क्वाई घट्य वाय गेपान में देमें डेस्स कॉह और इसको सेनल लग değer Kitchen फिर ए फिर इ यह आंसर शीट आगा गया है नोट कर लो अब एक्जामपल सिक्स और सॉल्व कर बाते हैं सिंप्ल है दो दो लाइन में दो पार्ड हैं हो जाएंगे इसको हम रफ करेंगे एक्जामपल 6 solve करवाते हैं क्या करवाते हैं एक जंपर 6 आप लोग नोट करते रो कुस्ण में दम नहीं होती है चाहे कुस्ण हो चाहें एक जंपल हो के बला आपको रूल पता हो फटा-फट-फट-फट-फट सॉल हो जाते हैं तो सेक्स का फर्स्ट पार्ट में बोला इफ इतना है एक जीरो एंड फाई वाई कमा जेड एक वल में जीरो पिर लिकाए सो देट क्या करना है लिखते हैं आप लोग लिखो यह प्रूब करना है ओके यह फाई जेड बाई जेड एक्स ठीक है देखो आपको पता करना है गिविन देट से मतलब आंसर सीड से नहीं कौन सा लगेगा अबने भी लेट से पता चल जाता है कि फार्मुला कौन सा लगेगा तो गिविन देट में एकवल जीरो है एकवल यह पर जीरो है तब तभी तो आप लेट करते ह 되면 यहां पर कुछ भी हो एकनि यहां पर पहले से बताए इतना इतना जीरो एकनों है तो यह पथा कर लिए के लिए जो फार्मुला बना है वही लगेगा तो आपको पता है कि इसरे से से कर लेता है तो आईडिया आपको बदाते हैं जैसे यू के एक्वल या Óफ तो यह उंपर रहेगा और ये वाला नीचे यह वाला उपर तीर तो नीचे तीर है तो नीचे रखना है समझ के ऐसे यूज करना तो पहले हम इसके लिए फार्मॉला यूज करेंगे फिर देखेंगे उन दो दोनों को देखें लेंगे कैसे साइट करना है कि जी आंसरीड मिल जाए पहले क्या लिख लो तो यह एक्स यह तो मैं चोगे सेम तुसे वह वाला चाप लो कि डी वाई के अपान में अचीम मैं डी एक्स हो डी के अपान में डी एक्स टेल एफ अपान में पंस पंस देखें अब अब फाई है बाई कामा जेट फाई वाई कामा जेट एक पर जीरो है तो देखो हमने क्या बताया था यह बैरेविल उपर बाद वाला उपर और पहले वाला नीचे जाएगा तो बाद वाला उपर हमने क्या गया बाद वाला उपर और पहले वाला नीचे फिर आपको पता है क और उपर वाला नीचे आता है डेल फाइग एपांड जैल ओके इतना किलियर हुआ कि नीचे वाला उपर नीचे और यह फंक्सन यह लिखना है उपर भी नीचे अब क्या करना इन्हीं को सैट करना है कैसे सैट करना हम आपको बदाते हैं अगर देखा यहां पर देखो कैसे मिलेगा मतलब यह उपर नीचे अगर इसका इसमें इंटू कर जेसे डि य के वाई के में मेरे पास है डि एकस है हमने लिख लेना है क्योंकि इन्हीं दो एक्वेशन से आपको यह आंवम्सरीड वनाना चाहिए कैसे अगर इसका इसमें इंटू करते हैं तो देखो DZ क्या है डी वाई क्या है दी वाई करतलों यह कट गया देखो आ गया डी यह अपॉन दूस है है तो मतलब इंटू करना है एकवेशन फास्ट ए मुल्टिपलाई सेकेंड हमने बता है यह जो दो पार्ट है एक्जामपल this is six के दो बाड़ एगदम सिंपिल है एगदम सिंपिल है और यह आ चुका भी है आपको बताते हैं पाइस्ट वाला पाड़ जो है कहा कहा पुछा गया है अवैद अब आएद युनिवर्स्टी में दो हजार एक चे और आगरा अगरा पूचा दो हजार एक में यह यह आया भी है ऐसी बात नहीं है आया भी है तो आपको क्या करना मुल्टिप्लाई करना है कर दो आप मुल्टिप्लाई कर दो कि टो टीक है मल्टिप्लाई कर दो three two one and two टो क्या सकते नहीं दो फाना हमने लिखा डी-ेक्स इन्टू में डी जेड्व कि अपान लिखा दिवाइव त समझेवे डी ऐपान डी एक्स कि इन्टू में डी जेड़ बान डी इवाइव कि अब आइसे ही यहाँ पर जैसे मैन險 फंस है पॉब्वार फंस पर य काये ये य हम frozen फर यह वाला लिखो द्पाज़ तेट्व द्पाय के पाज़ेखो य्प आप्शा ही पान में थेख लो आप ऑन की बात पर ही में यह देखोगो डेल फाई पॉवारंट तो देल Hier है डेल फाई केभण गया यह तो डूपर का पान में क्या गशाँ डू इक सिक्वाल में उपर का उपर लिखना पाइघवाए उपर्छ नीचे का नीचे लिगना के लिखना और डेल फाई के पाम eh इतना अब देवो इतना केलियर वह कैसे मिलेगा डेल से एक्सके पार्सम deno तो कैसे मिलेगा पहले बाई पहले ज्यल्सका इसमें इंटू कर दो इसका इसमें मिल जाए से लिकाब मों न्सकाइब December Delphi के अपाउन में डेलजड मैं चुआ और यह तो पहले से मेरे पास डेलज अपाउन दिये ये वाला इकुल में पहले एक्स फिर भाई तो डेल याफ अपाउन में डेल पाई के अपाउन में डेलवाई ठीक है ऐसे करके आपको प्रूब करना है हमने आपको बताया है कि प्रूब देट से पता नहीं चलेगा कि फार्मॉला कौन सा लगेगा गिबिन देट से पता किया करो अब इतना हो गया अब इसका सेकेंड पार्ट जो है उसको बताते हैं पहले इसको रफ करेंगे सेकेंड पार्ट सेकेंड पार्ट की है बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई आ रही है पहले इसको रफ करते हैं फिर बताते हैं पहले इसको क्या करते हैं रफ करते हैं फिर बताते हैं आप लोग क्या करो अगर आपके पास बिनोत कुमार राइटर की बुक है तो लगाने लगो अगर अधर राइटर की बुक है तो मैच कर ले ना क्योंकि हम लिख भी देते हैं इसी बात नहीं है यहां पर सेट्ट पार्ट किक जांगा पंफ इफ दा कर वो अफ एफ एक्स गावाइस एक्विए प्र यह एक्विए जीरो फिर क्या एंड वाई एक्विए एक्विए जीरो फिर लिखा एट तच पुल लिखा है सूदेट ए यह लिगा है सूदेट है आएट दपोईंट एडव फूइनट अफ अफ्नक्ट अफ गोंटक टाइक्ट है कॉंटक घिक यही प्रूब करना यहां पे लिख देते हैं डेल एफ अपान में डेल एक्स इरे डेल फाई के मढगन में डेल वाई- से सब्सक्राइब करते हैं पर्प हमला अब छाहरोdrawande मसह की कि अब देख लूह कि परूब करना ही है तो पुरूब जैट से आपको पता ही नहीं चल पाएगा फार्मुला कौन से लगेगा गिपीं दैट से पता लग जाएगा अभी यही तु था सेम तो से इंप्लिसेट के लिए जो फार्मुला आपने याद किया है वही लगेगा असपास फलन बोलता है तो गिविन दैट लिए लुख पहले आपको एक्क्वेस्ट वना एक्स का माउल कुभाई एक फज हो कैसे लिखागी बाद वाला जो पर पहले पीनो गुछ Scoying यह पंक्सट कि बीविन है तो बाद वाला ऊपर और उपर वाला नीचे है फिर मािनस अब नीचे वाला उपर चला जाए раз्ग की नीचे लिखना है तैंदेखो देखो इदर नीचे वालो उपर ऊपर ऊपर वाला नीचे लेकिन फंक संग के नीचे लिखना ऐसे करके लिख जाता हैं bleSiट फंक्टा हैं आप इसको इनटाल दो फास्ट अब लिखो यह यह वाला नहीं है यहां पर हमने लिखा बाद वाला उपर और पहले वाला नीचे फिर इसके बाद माइनस पंक्सन के नीचे लिखो तो यह वाला नीचे यह उपर नीचे अब बता रखना है अगर देखा जाए यह कियो टू क्योंक्के सेम टू से मैं ओ डी इपॉन डे एकलाना भी को से मतलब इचाना है क्या दिखाना आए इन को बोलती है यह लाना यह लाना आए यह लाना ओपर fandom कर थो एक्वेल कर दू यढए तो फ्राम अक्वेशन वास्ट एंड सेखेंड में समझने आ रहा होगा चार्य मटूर यजब करेंगे तो ठीक है मैन से डेल sf के अपान में डेल एक्षर डेल एफ के अपान में डेल को रहे हैं,以क्वल में मैं झार मैं डेल डाल किया पर करेंगे इसका इसमें और इसका इसमें तो मैंस हो जाएगा और आप है यहां पर फाई यह ठीक है तो डेल के इसका इसमें कर दो पहले यह वाला पहुंचेगा ठीक है फिर फाई वाला बार ना मुंद देख लो बांस अब क्या करना है माइनस हैन इक्वल जीरो तो इसको की साइड लाके आंतर री छोड़ देंगे में तो डेल एक्व के अपार में डेल-एकस इंटू में डेल-पाई के अपार में डेल-वाई-जी थी कि यह लो अन्सरीट कर लो डेल यह पॉर्टर मैश करो डिफरेंसियल औपरेटर है पहला हो गया दूसरा मैश हो गया फिर यह तीसरा मैश हुआ यह चोथा मैश हो गया तो मेरे प्यारे बच्चे यह कंप्विट हुआ एक्जामपल 6 फर्स्ट पार्ट और सेगंड पार आज किलास में यहीं तक रखते हैं अब अगली किलास में जो है इसके आगे के एक्जामपल हैं थोड़े बहुत और हैं उनको भी सॉल्व करवाएंगे लेकिन अगली किलास में तभी बोलते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ल जहां तक सेर करो करो मिलते हैं अगली किलास में आज के लिए इतना है काफी है धन्यवाद झाल